एक तरफ़ा प्यार में प्रेमी ने प्रेमिका की ले ली जान, पानी में तैरता मिला शब। एक तरफ़ा प्यार में लड़कार अली रोशन अंसारी ने फासी लगा कर आत्मत्या करने का प्रियास किया था। महीं पर मित्तक रेश्मा खातून की माता फतीमन बीवी ने बताया कि दिन गुरुवार को लड़की बीरबल स्कूल से पढ़ाई करके घर के लिए लोट रही थी। इसी दोरान बीरबल गाउनिवासी मोदू शिर अंसारी के पुत्र अली रोशन अंसारी के दोरान रेश्मा खातून को जबरन मुबाइल दे रहा था। लेकिन लड़की ने मुबाइल देने से सीधा इंकार कर दिया और लड्की के दोरा बोला गया कि मैं घर जाकर अपनी माता पिता को बता दूँगी। लड़की ने सारा वेड़तांग घर जाकर अपने परीजनों से बताया उसी दिन लड़का और लड़की का पिता लड़की के घर जाकर दोनों परीजनों के बीज समझाया भुजाया गया लेकिन लड़का का एक तरफा प्यार में पागल था अगले एक दिन बात पुना दिन शनिवार को रातरी आड़ वजे लड़की के घर पहुच कर लड़का द्वारा लड़की को धंकी दिया गया कि आज रात तुमको बता देंगे नौबत या हुआ कि शनिवार को रातरी लड़की अपनी घर की सदस से सोई हुई थी मदिरातरी को लड़की को उठा ले गया इधर लड़की के परिजनों का रो रो कर बुरा हाले समद में SDPO प्रमोत कुमार केश्री से पूछ जानी पर उन्होंने बताया कि घटना निंदनी है वीरबल गाउं में बौगणा टोला में स्तिद विरेन जैसवाल के तलाप में एक 15 वर्षे लड़की का शब बरामत हुआ है शब को अपने कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया गया है मृतिका की परिजनों के द्वारा गाउं के ही कुछ लोगों पर आरोप लगाया गया लेटेस्ट अबडीट पाने के लिए हमारी चैनल ग्रीन लाइन न्यूस को अभी सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल ना भूलें